हर्दा की बहुत पुरानी और मश्यूर इलेक्टिक शॉप सोलंग की इलेक्टिकल्स पे अभी हम हैं और जानना चाहेंगे इसके अउनर गबर सिंग पढ़ेल से गबर भाई केतना समय आपकी दुकान को शुरू हुए हो गया सन 1934 से चालो हुए अपने दुकान चार अक्टुमार 1934 को इसको नीव रखे गई थी जब से आध तक सतत चली आ रही हुए मतलब कमों बेश 33 बरस पूरे होने को है दिलो को शुरुवात में जो आपकी दुकान थी क्या-क्या उस तब से लेके अभी तक प्रगत्य और परिवर्तन हुआ कि शुरुबाद तो जो हुई था वो रेपेरिंग काम से होई थी दुकान जित बहुए मैं सारण हौलसेल के मिल जाएंगे रिटेल के रुपे मिल जाते हैं जब सबी तक यही परिवर्तन आया है पहले किराए की दुकान में थे आज जी दुकान में बस यह अंतर है तो हमने सुना है और देख भी रहें कि बहुत सी एलेक्टिक ऐसी कंपनिया है जिनकी आपके पास अभी है और में प्रमुप बताएं कौन-कौन सी है उसमें सबसे बढ़िया अभी नाम आ रहा है आरार का पोली केप का हेवल्स का ओर्येंट का पोलर है कि अल्मुनाट का है बहुत सरी कंपनी है जिनके अपने पार डिलर्शिप का काम है पूरा और बिगत बीस बरसों से तहीं सब कंपनी को साथ जोड़की चले आ रहा है और आज गून का सानिद्ध है जिसमें दिन चोगना वाली प्रगति वाला हो रहा है का हम इनके सांद हम अपनी एजूकेशन की फाइल दरदर लेकर भटक रहे हैं और सरकारी और प्राइवेट जाब के लिए परिशान होते फिर रहे हैं उस कंडिशन में आपने किसी सरकारी जाब या प्राइवेट जाब को गले नहीं लगाते हुए अपना खुद का काम शुरू किया है क्या सो प्राइवेट नहीं में साथ वी तक तो इस्कूल तक गया था साथ वी के बाद मेरा मन हो गया दुकान पर क्यों मेरे रिपेरिंग में इंजिनरिंग में बहुत ज्यादा दिमाग लगता था मेरा तो बच्पन से एक अभी लासा था एक इंजिनियर मनू दुरूबाग के सम मेंने बीकाम पूरा करा है एललवी का फस्ट एर करा है सेकेंड एर के बाद में ड्राफ हो गया था क्यांकि वह हमारे दुर्वाग के हर्दा का है हर्दा जिले का है कि यहां से लाका इंस्ट्यूटर होसंगाबाद कर दिया तो मैं किसी कारण बस पेपर देने ने दे पाया एक पेपर देखे आया तो दूसरे पेपर हम फिर मेरी इक्षा नहीं हुए तो महां से फिर जो सिलसिला विगड़ा तो आज तक कायम है रही बात एजूकेशन की तो एजूकेशन हर विक्तिन करना ची पढ़ाई जरूरी होती है ज्यान सब के लिए जरूरी होता है रही बा अपन को नोगरी ही मिलेगी या सरकारी अपने साथ कुछ करेगा अपना नीजी वेवसाइब कुछ भी कर सकते हैं जिसमें आपके दिल्चस्पी उसको चांद तक ले जाओं कोई तक लिए उसमें है बस यह है जैसा कि हम देख रहा है कि इन्होंने खुद की शाथ शुरू की है और कई युवाओं को भी अपने यहां पर रोजगार दे रखा है और उन सभी से इनका वहवार भी जो होता है वो मालिक और नोकर जैसा नहीं होता है उसमें भी एक बात क्योंगा यहां पर बात चेड़े कि हम उसका में रिजन था एक तो पढ़ाई जरूरी हो गए तो पढ़ाई में जाने लगा वेक्ति युवा जो भी था जो भी काम करता था तो पढ़ाई में जाने लग जाया उसके बात क्या हुआ सरकार की विविन ने जो योजना चल रही है घर बेट है और फिरे में बेटके खाना है तो बहुत सब्सक्र बड़ा दुगदाई हो गया उन्हें पूरा निकम्मा मना दिया है और मेरा यह मानना है कि यही कंडिशन रही तो आने वाले दस से पंदरा साल में अपन कहीं के लायक नहीं रहेंगे पूरा देश वर कोई काम करने वाला ही नहीं मिलेगा आज भी यह से थी कि मेरी दुकान में में वह अच्छे लड़कों की जरूत रहती है अच्छे बेवा और कम श्कान कि अखसे ओंका करने वर करते ही रहेंगे सब्सक्राइब तो मेरा सेवा के साल उपाई कोई व्यक्तिन नहीं हो मेरे सौ जी काने एक घर टूटता है आट तो इसको आफ मान नोकर्त है ना कि अच्छा रहेगा तो संपंदर के कि वह बहुत धन्यवाद गबर सिंग आपका एक मोटिवेशन युवाओं के लिए आपकी बातों से मिला है और निश्ची ती आज का बेरुजगार युवा जो है उसको प्रेला लेना चाहिए एक चीजी और कहना चाहूंगा मैं पेले क्या था आज से 15 साल पेले काम सीखने क सीखने के लिए नहीं ले रहे हैं वो खुद काम करने के लिए पेसे ले रहे हैं उसके बाद भी काम ने से मतलब सबसे बड़ी बात ही है कि काम तो होनी चीए और सरकारी या किसी भी डिपार्टमेंट में जागा तो अच्छा लेगा प्रेक्टिकल अनुवा लग रहता है आज आपने आई टे कर लिया यह कुछ भी इंजिरिंग कर लिए तो उसको उतना ग्यान नी रहता है जितना एक जगह काम करता है अब एक गाड़ी में के बाद जाएंगे तो उसका नुवा लग रहेगा और पुस्तों गाड़ी का नुवा लेंगे तो बूसका नुवा तो यह सब जनरल चीजे आज अपन उस दिसा में यह चलेंगे तो दस रोजगार नए खुलेंगे नए नए काम होएंगे बढ़िया होगा सब के परिवार बगरा सब अच्छे पलेंगे हमाई जोजी है कि युवा आएं काम सीखें जाएं बढ़िया काम करें अपना थानेवाद थानेवाद